चुनिए कोई भी एक तस्वीर, क्या आप करोड़पति बनेंगे? नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब? हम आशा करते हैं आप सब खुश होंगे, सेहतमंद होंगे, अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ रहे होंगे। स्वागत है आपके अपने चैनल में और बहुत इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेकर आए हैं आज आपके लिए कि आप करोड़पति बनेंगे या नहीं। आपके सामने दो तस्वीरें हैं, दो नंबर हैं, आपको जो ज़्यादा आकर्षित कर रहा हो उसे आप चुन लीजिए और फिर अपनी रीडिंग देख लीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और कमेंट बॉक्स में ग्रेटिट्यूड सेंड करें उनके लिए जिनको भी आप मानते हैं। थैंक्स टू गॉड लिखें, थैंक्स टू यूनिवर्स, जय माता दी, जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव ज़रूर लिखें। अब बात कर लेते हैं ऑप्शन नंबर वन की। अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर वन तो क्या है आपकी किस्मत में, टैरो कार्ड क्या बता रहे हैं, सब कुछ बताते हैं, बस आपको वीडियो में एंड तक बने रहना है। टैरो कार्ड बता रहे हैं दोस्तों कि आपके भाग्य में बहुत कुछ लिखा है, बहुत कुछ लिखा है, पर अभी जो समय है वो कुछ इस तरह से है कि आपके हाथ में पैसा तो आता है पर रुकता नहीं, खर्च हो जाता है। आपके जीवन में कुछ समस्याएं ऐसी बन जाती हैं अचानक ही जिससे कि खर्चे हो जाते हैं, पैसा आता है और चला जाता है। हेल्थ इशू बहुत ज़्यादा होते हैं। कई बार आप लोगों को ऐसा लगता है कि पैसा कितना भी आ जाए लेकिन वो रुकता नहीं है। तो आप बिल्कुल भी चिंता न करें, आप जो भी काम करते हैं उसको आप इसी तरह से करते रहें और ईश्वर की कुछ कृपा ऐसी होगी कि आप बहुत जल्द इन सब समस्याओं से बाहर आने वाले हैं। नया साल आपके लिए बहुत सारी खुशियां लेकर आ रहा है। आपकी किस्मत में बहुत सारा धन दौलत रुपए पैसा सब कुछ है, बस आपको सब्र रखना है और ईमानदारी के साथ आगे बढ़ते रहना है। आपके जीवन में आपको जितने भी जितने भी आपने सपने देखे हैं वो सब पूरे कर पाएंगे। बहुत कुछ आपको मिलने वाला है, बस आप बहुत ज़्यादा लालच के चक्कर में ना पड़ें, क्योंकि होता है ऐसा कई बार कि अगर आप शेयर बाज़ार का काम कर रहे हैं तो आपको लगता है कि अभी इसका रेट और बढ़ेगा और इस तरह से थोड़ी सी लालच के चक्कर में आपको जो अभी फ़ायदा हो रहा है वो भी आप नहीं ले पाते हैं। तो इस तरह से आप अपनी भावनाओं को, अपने विचारों को थोड़ा सा परिवर्तन करने की ज़रूरत है। थोड़ा ध्यान दीजिए, थोड़ा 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 सा बदलाव आपको बड़ा फ़ायदा दे सकता है। आप बहुत समझदार हैं, बहुत समझदारी के साथ खर्चे करते हैं, लेकिन चिंता की ज़रूरत नहीं है, बहुत अच्छा समय आएगा, बस आपको सकारात्मक रहना है। बहुत ज़्यादा सोचना नहीं है, बहुत ज़्यादा फ्यूचर के बारे में नहीं सोचना है, बहुत ज़्यादा पास्ट में क्या हुआ इस बारे में नहीं सोचना है। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि आपके भाग्य में क्या कुछ लिखा है। सब कुछ मिलेगा, बस आप भगवान पर भरोसा रखें और अपने मन को शांत रखें। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी, जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए। अब बात कर लेते हैं दूसरे नंबर की तस्वीर की। अगर आपने चुना है दूसरे नंबर की तस्वीर को, गणेश भगवान की तस्वीर को, तो देख लेते हैं कि क्या आपकी किस्मत में करोड़पति बनना लिखा है। टैरो कार्ड बता रहे हैं दोस्तों कि आपकी किस्मत में करोड़पति बनना भी लिखा है और बहुत कुछ हासिल करना भी लिखा है। ईश्वर की कुछ ऐसी कृपा आपके ऊपर हो रही है, ऐसा लग रहा है जैसे आप बहुत ज़्यादा पूजा पाठ करते हैं, बहुत ईश्वर पर भरोसा रखते हैं। ईश्वर की असीम कृपा आपके ऊपर बनी हुई है। अभी भी आपको कोई जीवन में समस्याएँ बहुत ज़्यादा नहीं होती हैं। आपके ऊपर ईश्वर का आशीर्वाद हर वक्त रहता है। आप बहुत पूजा पाठ करते हैं, दान पुण्य करते हैं। ऐसा लग रहा है कि आप बहुत विश्वास रखते हैं कि जो भी ईश्वर कर रहा है वो सब कुछ आपके लिए सही है। जब आप इतना भरोसा करते हैं तो ईश्वर भी आपको अपना आशीर्वाद हमेशा देते रहते हैं। बिल्कुल भी चिंता ना करें, आपका भविष्य बहुत सुरक्षित है। आपके जीवन में बहुत धन रुपए पैसे आएंगे, आपको बहुत बड़ी सफलता मिलेगी। अभी आपके संघर्ष का समय चल रहा था जो अब धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है और अब सफलता की सीढ़ियाँ आप एक के बाद एक चढ़ेंगे। जो लोग अभी आपकी बुराइयाँ करते हैं वही आपकी तारीफ़ें करेंगे, आपके लिए तालियां बजाएंगे। टैरो कार्ड बता रहे हैं कि जीवन में जितनी भी समस्याएं आपने देखी हैं उससे आपको जो अनुभव प्राप्त हुआ है वो अनुभव आपको भविष्य में सफलता के लिए बहुत सहायक बनने वाला है। आपको अपनों का साथ भी मिलेगा, आपके परिवार वालों का साथ मिलेगा, साथ ही दोस्तों का और रिश्तेदारों का, सभी का साथ भी मिलेगा और तारीफ़ें भी मिलेंगी। कहते हैं ना, जब अच्छा समय आता है तो सब कुछ अच्छा अच्छा होता है। बस वैसा ही मान लीजिए कि जीवन में अच्छा समय आने वाला है। आपकी सारी समस्याएं खत्म हो जाएंगी। ईश्वर का आशीर्वाद आप पर बना हुआ है और आपका पूरा विश्वास, पूरी श्रद्धा और भक्ति के साथ आप जो ईश्वर के लिए अपना समर्पण दिखाते हैं, इसी वजह से आपके जीवन में इतना सकारात्मकता हम देख पा रहे हैं। बहुत पॉजिटिव रहते हैं आप, बहुत विचारों को अपने संतुलित रखते हैं। कभी भी निर्णय लेने में आपको कन्फ्यूज़न नहीं होता, क्योंकि आपका ऐसा सोचना है कि ईश्वर की प्रेरणा से आप जो भी कर रहे हैं वो सब सही होगा। आप अपनी कोशिश पर कभी किसी का दिल नहीं दुखाते, कभी किसी के साथ बुरा नहीं करते। ये ही आपके अच्छे अच्छे जो कर्म हैं वही आपको भविष्य में सफल होने में सहायता देते हैं, क्योंकि आपके कर्म ही आपके भाग्य को बनाते हैं और बिगाड़ते हैं। अगर कर्म अच्छे हैं तो सब कुछ अच्छा होता है और अगर कर्म ही अच्छे नहीं हैं तो भाग्य कहाँ से अच्छा होगा। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। जय माता।